नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। मैं सुनील गोस्वामी और आज हम बात करने वाले हैं HCS 2021 का जो एग्ज़ाम होने वाला है, जिसकी एग्ज़ाम डेट है वो एचपीएससी ने अनाउंस कर दी है। तो अब इस लेक्चर के अंदर हम जानेंगे कि जितने जो अभी रिसेंटली जो पास्ट ईयर के अंदर किस टाइप से क्वेश्चन आए, कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आए और हमें किस सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए और अभी फ़िलहाल हमें क्या पढ़ना चाहिए, ठीक है, उन तमाम बातों पे हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये एचपीएससी का हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का नोटिस आया, अनाउंसमेंट कर दी उन्होंने। आप देख पा रहे हैं कि जो एग्ज़ाम है वो जनरल स्टडी का और आपका जो सिविल सर्विस एप्टीट्यूड है, सी सेट है, ये संडे 30/5/2021 को होगा। मैंने पहले भी बताया था आपको कि जो एग्ज़ाम है वो मई में होगा। तो 10 से 12 तक जो मॉर्निंग सेशन है उसमें जीएस का पेपर होगा और उसके बाद 3 से 5 का जो इवनिंग सेशन है उसमें सी सेट का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। 30 मई को ये कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप इसमें देख सकते हो कि जो क्वेश्चन पेपर है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, सारे सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और क्वेश्चन पेपर बाइलिंगुअल होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, और 0.25 की जो है नेगेटिव मार्किंग होगी। जो सी सेट है उसमें 33% है, वो मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स लेने हैं आपको, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें आप इस नोटिस को अच्छे से पढ़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं किस प्रकार का पैटर्न और प्रीवियस एग्जाम में कितने कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट से आए, उसकी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट की, ठीक है। ज्योग्राफी है, इन्वायरमेंट है, इसमें थोड़ा एग्रीकल्चर जो साइंस वगैरह भी शामिल कर देते हैं। तो इन्वायरमेंट <clears throat> और ज्योग्राफी से जो 2019 में है वो 17 क्वेश्चन है, 17 क्वेश्चन, और 2014 के अंदर ज़्यादा आए थे, इसमें 24 क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो ये ऊपर नीचे होता है, अब की बार क्या पता 15 क्वेश्चन आ जाए, क्या पता 25 आ जाए, ठीक है। तो वो चीज़ें कोई फिक्स नहीं है, लेकिन हमें थोड़ा आइडिया रखना है कि यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बनते हैं। फिर बहुत सारे बच्चे क्या हैं, हिस्ट्री को स्किप कर देते हैं, एंशिएंट नहीं पढ़ते, मेडिवल नहीं पढ़ते, सिर्फ मॉडर्न पढ़ के चले जाते हैं। तो जो HCS ने 2019 में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन दिए वो हिस्ट्री से दिए, हिस्ट्री और कल्चर से, ठीक है। हिस्ट्री और कल्चर से, कल्चर के लिए आप नितिन सिंघानिया की बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सारी बुक्स मैंने सजेस्ट कर रखी हैं, वो वीडियो भी आपने देख लिया होगा, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से 25 क्वेश्चन पूछे थे, 2014 में यहाँ से 16 क्वेश्चन पूछे थे, अब की बार क्या पता 20 पूछे, ठीक है, क्या पता 15 ही पूछे। तो वो चीज़ फिक्स नहीं है, लेकिन आपको इस चीज़ को माइंड में रखना है कि हिस्ट्री को आप स्किप नहीं कर सकते, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें, क्लियर है। हिस्ट्री तीनों आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है, ठीक है।
चलिए अब बात करते हैं जनरल साइंस और टेक्नोलॉजी की। जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, जो अभी करंट के इशू से जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बनते हैं, G S L V, ISRO, NASA, इन सभी चीज़ों से जो भी चीज़ें लॉन्च की जाती हैं और टेक्नोलॉजी के अंतर्गत वो सारी चीज़ें इसमें पूछी जाती हैं। तो जनरल साइंस हो गया, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। तो इसमें 20 क्वेश्चन पूछे थे, अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए हैं, और ऐसे ही जो है 19 क्वेश्चन 2014 में पूछे गए थे। तो साइंस पे भी आपका अच्छा खासा फोकस होना चाहिए, ठीक है। ये तीनों ही पार्ट बहुत मेजर पार्ट हैं जीएस के। फिर बात करते हैं करंट अफेयर्स और जो स्टैटिक टाइप की एक जीके, मतलब वन लाइनर टाइप की जो पूछ लेते हैं, ठीक है। तो करंट के 14 क्वेश्चन पूछे थे और 2019 में, और 2014 में 16 क्वेश्चन थे। अब की बार भी जो है इनकी जो 10 से 15 के बीच की रेंज रहेगी, ठीक है। तो करंट अफेयर के बहुत सारे ऐसे टॉपिक हम आगे डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से आपको अच्छे से करने हैं। फिर हरियाणा स्पेसिफिक की बात करें तो ये ज़्यादा मेजर पोर्शन नहीं है, ठीक है, ज़्यादा नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी आपको कवर अप करना पड़ेगा। तो 2019 में यहाँ से 10 क्वेश्चन पूछे थे और 2014 में सिर्फ 7 पूछे थे। अब की बार 10 से 15 भी हो सकते हैं या फिर यही 10 से 15 के बीच का इसका वेटेज रहेगा। तो हरियाणा की मैं बात करूँ तो हम बात करेंगे आगे 22 डिस्ट्रिक्ट को आप कवर सक-, कर सकते हैं, जितने भी कल्चर से या फिर सेंसस जो है 2011 वाला, या फिर एनिमल का जो सेंसस आया वो, एग्रीकल्चर के डाटा, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। फिर बात करते हैं पॉलिटी के, लक्ष्मीकांत पढ़ सकते हो पॉलिटी के लिए आप, या, या फिर आप अभी जो फ़िलहाल यदि आप इसी एग्ज़ाम को प्री प्री को फोकस कर रहे हैं एक टाइम के लिए, तो आप परीक्षा वाणी की बुक भी पढ़ सकते हैं। 9 क्वेश्चन आए थे 2019 में, 10 आए थे 2014 में, ठीक है। फिर इकोनॉमी की बात करें तो 5 और इसमें 8 आए थे। इसमें आप बजट की बात कर लें, 5 इयर्स प्लान की बात कर लें, नीति आयोग है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको जो है करनी पड़ेंगी। इकोनॉमिक सर्वे है। चलिए, तो ये था, मैंने आपको अब समझ आ गया होगा 2019 और 14 की आप इसको तुलना करके देख सकते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आपके जहन में रहे, आपके माइंड में रहे। चलिए अब बात करते हैं हमें फ़िलहाल क्या करना चाहिए। ज्योग्राफी की मैं बात करूं, ज्योग्राफी मैपिंग इन्वायरमेंट में, तो जितना भी इम्पोर्टेंट सिस्टम है ज्योग्राफी का, फिजिकल ज्योग्राफी का, इंडियन और वर्ल्ड का, डिजर्ट है, माउंटेन है, हिल्स, रिवर, कोस्ट, स्ट्रेट्स, वो सारे आपको कवर करने चाहिए। लार्जेस्ट कौन सा है, हाईएस्ट <clears throat> चोटी कौन सी है, अफ्रीका की कौन सी है, हिमालय की कौन सी है, स्मॉलेस्ट कौन सी है, वेट, जो वेटेस्ट प्लेस कौन सा है, एरिया किसका ज़्यादा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। Largest producer terrain type statement, मतलब किसी भी चीज़ में पूछ सकता है कि इस चीज़ में किस चीज़ का जूट का प्रोडक्शन ज़्यादा कौन करता है, यूरेनियम सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। टर्म लाइक रिवोल्यूशन जितने भी हैं उनके बारे में आप अच्छे से पढ़ लो। सोलर सिस्टम के बारे में, क्योंकि आज के टाइम में जो है सोलर का बहुत बड़ा महत्व है और सोलर <clears throat> का जो इंटरनेशनल हेडक्वार्टर है वो आपको पता ही है गुरुग्राम में है। Indian soil different different kind of जो कल्टीवेशन, सारी चीज़ें, मिनरल रिसोर्सेज कहाँ से हमारे मिनरल में क्या क्या मिलता है। हरियाणा के संदर्भ में भी आपको जैसे महेंद्रगढ़ में जो चीज़ें मिलती हैं उनको आपको ध्यान में रखना है और हमारे भारत के संदर्भ में भी सारी चीज़ों को ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए तो ज्योग्राफी का और बात करें, एनर्जी प्रोजेक्ट जितने भी हैं, चाहे वो थर्मल के हैं, चाहे हाइड्रो प्रोजेक्ट हैं, चाहे न्यूक्लियर हैं, सारे आपको ओशियन करंट के बारे में, nick name city Taj Manchester of India, ये छोटे मोटे क्वेश्चन ऐसे भी कई बार एक आधा क्वेश्चन पूछा जाता है। Fact about plant the earth, ठीक है, लॉन्गिट्यूड लेटीट्यूड, भारत जो है कितने उत्तरी अक्षांश है, कितना पूर्वी देशांतर है, हरियाणा कितना उत्तरी अक्षांश है, इनके बीच का डिफरेंस कितना है, इनकी कोस्ट दूरी कितनी, बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। एग्रीकल्चर क्रॉपिंग पैटर्न टर्म, ये भी आपको, landform development, rocks, interior of earth, ठीक है। फिर बात करूँ मैं ये सारे ये पॉइंट आप देख लेना अच्छे से, ठीक है। Wind system, tribute of India world, national park, wild life sanctuary, biosphere reserve, ये बहुत सारे आपको अच्छे से करने हैं। न्यूट्रिएंट साइकिल, ठीक है, ecosystem, green house gases, global warming, climate change, environment related, इन पे बहुत ज़्यादा फोकस अभी आप देखा होगा कि जो भी इन्वायरमेंट पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे जो है आपने देखा होगा कि ग्लोबल वार्मिंग को लेके, क्लाइमेट चेंज को लेके बहुत सारे इश्यूज ऐसे क्रिएट होते रहते हैं, सरकार की स्टेटमेंट आती है, यूएनओ का सारा सिस्टम होता है, तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से इनको जो है गो थ्रू करनी है। <clears throat> आगे बात करते हैं हम हिस्ट्री, एंशिएंट, मेडिवल, ठीक है, और मॉडर्न भी आपको करनी है। तो टर्म्स जितनी भी इनसे रिलेटेड हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो हमारी हड़प्पा की बात करें, चाहे सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें, कौन कौन से स्थान इंपॉर्टेंट है, हरियाणा में कौन से हैं, भारत में कौन से, इससे बाहर पाकिस्तान की बात करेंगे, ठीक है। किंग्स, रूलर, कौन कौन से जो रूलर रहे हैं, कैसा उनका शासन रहा है, ठीक है। System of administrator during ruler period, उनका टाइम पीरियड देखना है, कब से कब तक कौन था, डेट्स का बहुत ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इंपॉर्टेंट बुक्स, ऑथर, ठीक है, और दिल्ली सुल्तान कौन कौन से बने, ट्रीटी कौन कौन सी साइंस हुई इनके बीच में, अंग्रेज़ों के बीच में या इन मुग़लों के बीच में, ठीक है, वो सारी ध्यान रखनी है। फिर मॉडर्न की बात करें, लॉर्ड्स, वगैरह, ये जितने भी हैं सारी चीज़ें, कौन कौन सा जो है मॉडर्न के अंदर हम बात करें <clears throat> जो भी वायसराय बने, ठीक है, उनके बारे में सारी चीज़ें आपको कब से कब तक कौन सा था, ठीक है। Major events which what date leader, कौन कौन से इवेंट कब हुए कहाँ हुए, ठीक है, और freedom struggle event, important personalities, date, Gandhi के बारे में खास करके आपको देखना है, कांग्रेस का सारा कच्चा चिट्ठा आपको देखना है, कब से क्या पहला अधिवेशन कब हुआ, गोलमेज सम्मेलन कब हुआ, ये सारी चीज़ें, ठीक है, और जितने भी असहयोग आंदोलन कब हुआ, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको कवर अप करनी है। Other events before after major events, chronology, fact and one liner like who did it, who said it, मतलब ये भी जैसे ये किसने कहा, खून तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये मतलब ऐसे इस पर के नारे टाइप के जो भी ऐसा भी पूछ लेते हैं, ठीक है। मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ये किसने कहा, तो सारी तमाम बातें आपको ध्यान रखनी है। कल्चर की बात करूं तो आर्किटेक्चर जितने भी, music, dance, Jainism, Buddhism, scholar, travellers, कौन आया कौन गया, ये सारी आपको ध्यान रखना है कल्चर के अंदर, ठीक है। थोड़ा बहुत बता रहा हूँ, कल्चर में काफ़ी सारा है, आपको करना पड़ेगा। नितिन सिंघानिया की बुक से आप कर सकते हो। जनरल साइंस में exact figure, fact, satellite system, मतलब करंट की बात करें तो हम नासा के बारे में बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसरो के बारे में कौन सी चीज़ें क्या लॉन्च की जा रही हैं, ठीक है, श्री हरिकोटा के बारे में वहाँ से लॉन्च की जाती हैं, ठीक है, करंट हैपनिंग क्या क्या घटनाएं हो रही हैं करंट में, ठीक है, कौन कौन से इवेंट हो रहे हैं, स्पोर्ट्स रिलेटेड सारी चीज़ें आपको जो है वो भी करंट में करनी पड़ेंगी। करंट में साइंस में क्या हैपनिंग हुई है, ठीक है, और जो भी चीज़ें हैं, biology, different micro organism, organism system, cells, blood, its component, सारे डिजीज़ के बारे में, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स, फिजिक्स में radioactivity, scientific laws, chemistry, chemical useful application, everyday life, terms, discoveries, invention, scientist, वो सारी तमाम मतलब जनरल साइंस आप लूसेंट से भी इसको कवर कर सकते हैं, ठीक है, कोई बड़ा इशू नहीं है। करंट को छोड़ के बाकी साइंस है वो लूसेंट से आपकी कवर हो जाएगी। फिर मैं बात करता हूँ साइंस एंड टेक की, तो डिफ-, डिफेंस रिलेटेड हो गया, ठीक है, नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, biotechnology, information communication technology, space technology, current affair, ये सारे साइंस एंड टेक के इशू हैं, ठीक है। विजन I S की जो है एक स्पेशल इसका वो निकालते हैं, ठीक है, <clears throat> स्पेशल एडिशन आता है तो विजन I S का वो आप कर सकते हो, या दृष्टि भी निकालती है, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। तो लास्ट में भी आप कर सकते हो, जब आपके पंद्रह से बीस दिन रहते हो तभी भी इसको आप कवर अप कर सकते हो। Economy, basic concept, terminology, poverty, unemployment, banking, organisation head, UNO का कहाँ है, यूनेस्को का कहाँ है, ठीक है, इन सब चीज़ों का, जी जी सेवन का कहाँ है, और हम बात करें हेडक्वार्टर, इवेंट, लैंडमार्क, ठीक है, फाइव ईयर प्लान जो मैंने आपको बताया, पंचवर्षीय योजना, इंपॉर्टेंट थ्योरी किसने क्या क्या दी, डेवलपर कौन से फिस्कल डेफिशिएट होता है, मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, बजट क्या है, ठीक है, नीति आयोग ने क्या रिपोर्ट जारी की, कौन सा जिला पिछड़ा हुआ है, जितने भी इंपॉर्टेंट इंडेक्स हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट, ये भी तमाम बातें आपको ध्यान रखनी है। पॉलिटी की बात करूँ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल, कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण हुआ, तमाम चीज़ें, जुडिशरी से रिलेटेड कौन कौन सी लिस्ट बनी, क्या क्या पार्लियामेंट, पार्लियामेंट्री कमेटी कौन कौन सी थी, इन कमेटीज़ के अध्यक्ष कौन कौन बने, constitutional and non constitutional bodies कौन सी हैं, एक्ट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या रहा है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे अभी 2020-21 में जितने भी अमेंडमेंट हुए उनको आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे, उनसे एक क्वेश्चन आएगा। लोकल बॉडीज़ जो हम बात करें उनके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स, ड्यूटीज़, इन सब चीज़ों को आपको गो थ्रू करना है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं हम current affair, GK type, government programme, schemes, provision, कौन कौन सी योजनाएँ कहाँ से शुरू की गई है, हरियाणा की योजनाएँ कौन सी हैं, ओवरऑल इंडिया में कौन सी योजनाएँ चल रही हैं, जो केंद्र सरकार की योजनाएँ उनको फोकस करना है, हरियाणा की योजनाओं को फोकस करना है, खास करके जिनमें हरियाणा फर्स्ट पोजीशन पे आता है उनको ध्यान में रखना है। ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन से हैं उनके बारे में, ठीक है। Days, date, culture site, world heritage में कौन सी साइट को कब शामिल किया गया, पर्सन प्लेस कौन सा मर गया कौन सा जी गया, ठीक है, कौन कौन से प्राइस, गांधी पीस प्राइस, जो जितने भी नोबल प्राइज़ किसको मिला है, फिल्मों से रिलेटेड प्राइजेस किसको मिला है, ठीक है, कमेटीज़ नई कौन सी क्रिएट की गई हैं, ठीक है, राम मंदिर वाले इशू को लेके आपको ध्यान रखना है, बाबरी मस्जिद वाले के लिए क्या कौन सी कमेटी बनी थी, कोई मेजर इशू है उन पे कोई कमेटीज़ बनी है उनको ध्यान रखना है, ठीक है, एग्रीमेंट कौन सा साइन हुआ है नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, तो वो तमाम चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। हरियाणा के संदर्भ में क्रॉपिंग सिस्टम, <clears throat> फसल चक्कर के बारे में पैटर्न क्या है, कब कौन सी ऋतु है, कौन सी मिट्टी है यहाँ पे, ठीक है, कैसी कैसी हमारी क्लाइमेट चेंज होता है, जलवायु का सिस्टम सारा बताना आपको, नदियाँ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, रिवर सिस्टम क्या है, सिंचाई की परियोजनाएँ कौन सी हैं, झील कौन सी हैं, तालाब कौन से हैं, ठीक है, मोमेंट्स कौन से चले, आर्किटेक्चर मार्वल हरियाणा, मतलब कौन कौन से साइट्स हैं ऐसी, डाटा पॉपुलेशन 2011 का संपूर्ण डाटा और अभी कल जो चल रहा है वो, इकोनॉमी, क्रॉप्स, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, पॉलिटिकल मैप, सारे 22 डिस्ट्रिक्ट करने हैं, डिवीज़न कितने हैं, जैसे अभी 6 डिवीज़न है, 94 तहसील हैं, ब्लॉक कितने हैं, विलेजेस कितने हैं, ठीक है। लाइव स्टॉक की बात करूं तो अभी जो 2020 में जो जनगणना हुई थी, पशु जनगणना, उसका कम मैंने पूरा वीडियो डाल रखा है तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है, शेयर भी कर दूंगा आपके साथ। फॉरेस्ट के बारे में कितना, क्योंकि हमारे फॉरेस्ट सबसे कम है ना, मध्य प्रदेश में ज़्यादा है, तो इस पर मेजर बातें बनेंगी। स्कीम्स कौन कौन सी योजनाएं, बेटी बचाओ से लेके, ठीक है, <clears throat> जल जीवन योजना वाली, एक्ट कौन से, ऑर्गेनाइजेशन, ये तमाम चीज़ें आपको इसमें क्लियर करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये सारी बातें मैं आप को जो बता चुका हूँ, मेन मेन बुक्स में सजेस्ट कर चुका हूँ पहले भी आपको, तो वो कर सकते हो। अभी इन चीज़ों पे आपको फोकस करना है। मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया है कहाँ से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, ये भी मैंने बता दिया है, ठीक है। तो बाकी आप जो ग्रुप भी है, ठीक है, टेलीग्राम पे भी आप जो है नोट्स के लिए HCS PDF 2021 without space, तो यहाँ से आप सारे नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। सी सेट के लिए आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, यूपीएससी वाले लगा सकते हैं, कोई भी आपको मिल जाएंगे, विजन के मिल जाएंगे, जीएस स्कोर के मिल जाएंगे, ठीक है, बहुत सारे ऐसे फ्री में मिल जाते हैं। और जीएस के भी आप जो है प्रैक्टिस सेट ज़रूर लगाएं, ठीक है। तो इतना ही बताना था आपको। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.